हेलो दोस्तों, कैबिनेट की बैठक में कल bihar police में टोटल पचहत्तर हज़ार पाँच सौ तैंतालीस नई पोस्ट को सृजित किया गया है, जिसमें कि अड़तालीस हज़ार चार सौ सैंतालीस पोस्टों पर सीधी बहाली होने वाली है। इसमें दरोगा यानी कि एसआई के टोटल कितने पोस्ट रहने वाले हैं, कांस्टेबल यानी कि सिपाही के टोटल कितने पोस्ट रहने वाले हैं, उसके बाद ड्राइवर यानी कि चालक के टोटल कितने पोस्ट रहने वाले हैं, इसके बारे में जानकारी आज के न्यूज़पेपर में दी गई है। इसी के बारे में आज के न्यूज़पेपर में कहा गया है कि मुख्यमंत्री की अध्यक्षता में हुई बैठक में पचहत्तर हज़ार पाँच सौ तैंतालीस पदों को मिली मंजूरी। bihar police में अड़तालीस हज़ार चार सौ सैंतालीस पदों पर सीधी बहाली होगी। और इसी के बारे में आप सभी देख सकते हैं कि आज के न्यूज़पेपर में कहा गया है कि bihar police में पचहत्तर हज़ार पाँच सौ तैंतालीस पदों पर बहाली होगी। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी की अध्यक्षता में मंगलवार को हुई राज्य कैबिनेट की बैठक में इन पदों के सृजन की मंजूरी दी गई है। इनमें से अड़तालीस हज़ार चार सौ सैंतालीस पदों पर सीधी नियुक्ति होगी। वहीं दूसरे चरण में emergency response support system ERSS के तहत उन्नीस हज़ार दो सौ अट्ठासी और पहले चरण में ERSS dial एक सौ बारह के पुलिस संवर्ग और गैर पुलिस संवर्ग के अठहत्तर सौ आठ पद शामिल है। कैबिनेट ने कुल तेरह प्रस्तावों पर स्वीकृति दी है। बैठक के बाद कैबिनेट सचिवालय के अपर मुख्य सचिव डॉक्टर एस सिद्धार्थ ने बताया कि गृह विभाग के अंतर्गत चरणवार इन पदों पर नियुक्ति की जाएगी। उन्होंने कहा कि पुलिसकर्मियों के प्रशिक्षण की क्षमता, साधन और राशि को ध्यान में रखते हुए जल्द से जल्द बहाली राज्य सरकार करेगी। अड़तालीस हज़ार चार सौ सैंतालीस पदों में पुलिस अवर निरीक्षक व समकक्ष के यानी कि दरोगा के टोटल बीस हज़ार नौ सौ सैंतीस पद, सिपाही व समकक्ष के यानी कि कांस्टेबल के टोटल बाईस हज़ार दस पद तथा शेष पदों पर सिपाही चालक के यानी कि लगभग पचपन सौ पद सिपाही चालक के यानी कि ड्राइवर के रहने वाले हैं। उसके बाद कहा गया कि वहीं ERSS के तहत सहायक अवर निरीक्षक, सिपाही आदि के पद होंगे। मालूम हो कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कुछ दिन पहले ही गांधी मैदान में पुलिसकर्मियों के नियुक्ति पत्र वितरण के दौरान भी घोषणा की थी कि और नए पद जल्द ही सृजित किए जाएंगे। इसको लेकर आवश्यक कार्रवाई तेजी से करने के निर्देश उन्होंने मुख्य सचिव समेत अन्य पदा अन्य आला अधिकारियों को दिया था। गृह विभाग ने जारी आदेश के में कहा कि bihar police के सुदृढ़ीकरण के लिए राष्ट्रीय औसत के अनुरूप बढ़ती जनसंख्या के अनुपात में आवश्यकता अनुसार इन पदों को सृजित किया जा रहा है ताकि आम नागरिकों को यथासंभव अपराध मुक्त समाज उपलब्ध कराया जा सके। वहीं डायल 112 के तहत पुलिस कर्मियों की नियुक्ति की जाएगी ताकि आपात स्थिति में फंसे नागरिकों की सहायता बेहतर ढंग से की जा सके। मालूम हो कि आपदा की स्थिति में फंसे लोगों को तत्काल राहत देने के लिए डायल 112 की शुरुआत की गई थी। तो bihar police में टोटल पचहत्तर हज़ार पाँच सौ सैंतालीस नई पोस्ट को सृजित किया गया है, जिसमें कि अड़तालीस हज़ार चार सौ सैंतालीस पोस्टों पर सीधी नियुक्ति यानी कि सीधी भर्ती होने वाली है। अड़तालीस हज़ार चार सौ सैंतालीस पोस्टों में आप सभी के दरोगा रैंक के टोटल बीस हज़ार नौ सौ सैंतीस पोस्ट रहने वाले हैं। वहीं कांस्टेबल रैंक के टोटल बाईस हज़ार दस पोस्ट रहने वाले हैं। उसके बाद सिपाही चालक यानी कि ड्राइवर के टोटल पचपन सौ पोस्ट रहने वाले हैं। और ऐसा नहीं है कि सभी पोस्टों पर आप सभी को एक साथ भर्ती देखने को मिलेंगे। यहाँ साफ साफ कहा गया है कि चरणवार तरीके से यानी कि कई चरणों में आप सभी को ये भर्ती देखने को मिलेंगे। अगर बात करें bihar police कांस्टेबल और bihar daroga की न्यू भर्ती कब तक देखने को मिलेंगे, तो इसके बारे में भी कुछ दिन पहले न्यूज़पेपर में दिया गया था कि bihar police कांस्टेबल और bihar daroga की new vacancy जनवरी 2023 में देखने को मिलेंगे। आप सभी खुद देख सकते हैं कि कुछ दिन पहले प्रभात खबर न्यूज़पेपर में दिया गया था कि पुलिस विभाग में दस हज़ार पदों पर होगी बहाली, जनवरी से शुरू होगी प्रक्रिया। इसमें कहा गया था कि पुलिस मुख्यालय ने सभी जिलों से रिक्तियों का ब्यौरा मांगा है। इनकी जानकारी होने के बाद रोस्टर क्लियरेंस कराकर नई नियुक्तियों के लिए अधियाचना भेजी जाएगी। आधिकारिक सूत्रों के मुताबिक नई साल की शुरुआत में ही केंद्रीय चयन परिषद सिपाही भर्ती यानी कि सीएसबीसी आयोग द्वारा सिपाही, उसके बाद bihar police subordinate service commission यानी कि बीपीएसएससी आयोग द्वारा दरोगा के पदों पर बहाली का विज्ञापन जारी हो सकता है। आप सभी को पता है कि सीएसबीसी आयोग द्वारा सिपाही रैंक यानी कि कांस्टेबल रैंक की भर्ती कराई जाती है। वहीं बीपीएसएससी आयोग द्वारा दरोगा रैंक की भर्ती यानी कि एसआई रैंक की भर्ती कराई जाती है। तो आप सभी ने देखा कि प्रभात खबर न्यूज़पेपर में दिया गया था कि केंद्रीय चयन परिषद यानी कि सीएसबीसी आयोग द्वारा सिपाही और bihar police subordinate service commission यानी कि बीपीएसएससी आयोग द्वारा दरोगा के पदों पर बहाली का विज्ञापन जनवरी महीने में जारी कर सकता है। तो देखिए जनवरी महीने में bihar police कांस्टेबल और bihar daroga न्यू भर्ती के लिए नोटिफिकेशन जारी होते हैं या नहीं। तो चलिए आज का वीडियो समाप्त करते हैं। bihar police कांस्टेबल और bihar daroga new vacancy के रिलेटेड जैसे ही और लेटेस्ट अपडेट आएगी हम आप सभी को वीडियो के माध्यम से जानकारी दे देंगे। इसके लिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और लाइक करें। तो चलिए आज का वीडियो समाप्त करते हैं। वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद।